कि आज हम बनाने जा रहे हैं गोल गप्पे का पानी तो सबसे पहले हम लेंगे बिना बीज वाली मिर्ची 50 ग्राम इमली बिना बीज वाली इमली 50 ग्राम काला नमक एक चमच भुणाववा जीरा एक चमच सफेद नमक एक चमच और चीनी ढाई चमच टी स्पून और उसके अलावा फ्लेवर देने के लिए हम लेंगे दो या तीन हरी मिर्च और दो कप पुदीने के पत्ते यह पानी 7 कप पानी से बनेगा यह 200 ग्राम का मेशरिंग कप है 7 कप पानी से बनेगा पहले हम इमली 50 ग्राम इमली को एक कप पानी में बिगो देंगे का हमने यह पल्प तयार कर लिया है विए एग कप पानी में 50 गराम भीगिवई इंबली को यहुने निकाल के अलग कर दिया है जिसे हम भेग देंगे और यह हमने एंबली का पर बना लिया है इस खिल के पल्प को हम एक बड़े बर्थन में डालें एक बड़े बर्तिन में डालेंगे इसमें डालेंगे बच्चे हुए 6 कप पानी तो यह हमारे पास 6 कप पानी है देखिए 200 ml का यह कप है एक कप में हमने इमली भी होई थी पर 6 कप पानी हम इस तरह से डाल देंगे तो यह हो गए पूरे 7 कप पानी इसका बहुत ध्यान रखि क्योंकि 7 कब पानी में फ्लेवर पूरी तरह से उठके आएगा पतला हो जाएगा तो फ्लेवर अच्छा नहीं आएगा अब इसमें हम डालते हैं एक चम्मच काला नमक लेवल करके एक चम्मच काला नमक एक चम्मच भुना हुआ जीरा एक चम्मच सफेद सीधा नमक और ढाई चम्मच एक चम्मच दो और आधा चम्मच और ढाई चम्मच चीनी अब इसे हम उबाल लेंगे अब बुदीना और यह सब हम बाद में एड़ करेंगे तो कि अभी हम इसे अच्छे से उबाल लेंगे ताकि इमली का पानी पूरी तरह से साफ हो जाए उबलने के बाद यह पानी 5-7 मिनिट तक उबाल कर हमने हलका ठंडा कर लिया है और इसी पानी का थोड़ा सा डाल कर हमने पूदीना और हरी मिर्ची का यह पीस्ट के पेस्ट बना लिया है अब इस पेस्ट को हम इस पानी में मिक्स कर देंगे पुदीना और हरी मिर्ची का पेस्ट इसे हम अच्छी तरह इसमें मिक्स कर देंगे और यह हमारा गोल गप्पे का इमली वाला पानी तयार है लेकिन अभी इसमें फ्लेवर पूरा नहीं होगा इसलिए इसे 5-6 गंटे तक फ्रिज में रख दें किसी बॉटल में डालकर फ्रिज में रख दें और उसके बाद यह इस्तिमाल करने के लिए पूरी तरह तयार है इसी पानी में थोड़ी बूंदी मिलाएं तो यह जलजीरे की तरह भी इसे उप्योग में ला सकते हैं यह हमारा पानी तयार है लेकि कि फ्लेवर्स पूरी तरह इसमें मर्ज हो जाएं